आदाब, नमस्कार दोस्तों, आपका हमारी यूट्यूब चैनल पे फिर से स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप? दोस्तों आज हम इस एक ऐसी दिव्य जड़ी बूटी से आपका परिचय कराएंगे जो आप उसके बगल से निकल जाए तो खुद ही कहता है कि भाई कहाँ जा रहे हो, मुझे भी अपने साथ ले जाओ, मैं तुम्हारे काम आऊँगा। तो, तो दोस्तों बने रहिए हमारे वीडियो के साथ और हमारे चैनल के साथ। और आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन दबा लेना और वीडियो पूरी देखना। तो दोस्तों बढ़ते हैं आगे। तो दोस्तों ये दिव्य जड़ी बूटी भारतवर्ष में हर जगह पाई जाती है और इसे अपामार्ग लटजीरा के नाम से जाना जाता है। चिरचिटा, चिचिरा, ओंगा चीरी और लटजीरा के नाम से भी जाना जाता है और अरबी में इसे चिचिरा अल्क कुम कहते हैं। तो दोस्तों ये कुछ इसके नाम थे। तो दोस्तों आप ये जो दिव्य जड़ी बूटी का देख रहे हो, ये पत्ते आपको इस्तेमाल करने हैं। कैसे इस्तेमाल करने हैं और किस चीज़ में इस्तेमाल करने हैं मैं भी वो भी बताऊंगा। तो जैसे मान लो किसी के मुंह में पायरिया हो गया है, मसूड़ों में सूजन है, खून निकलता है और बदबू आती है मुंह से, तो आप कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है आपको, या आप इसके पत्ते इस्तेमाल करना और देखना पंद्रह बीस दिन में कितना जल्दी आराम मिलता है। तो कितने पत्ते इस्तेमाल करने हैं, कैसे करने हैं, मैं आज आपको इस वीडियो में सब बताऊंगा। तो दोस्तों दांतों में कैसी भी तकलीफ़ हो आप इसको इस्तेमाल करना करेंगे तो आपकी वो तकलीफ़ दूर होगी। और दोस्तों एक बात और बता दूं मैं आपको कि आज बारिश बहुत पड़ रही थी, बारिश में ही मैंने कैमरा और मोबाइल की सहायता से वीडियो बनाया है। तो बारिश का आपको बूंदें भी दिखाई दे जाएंगी इस पत्तों पर लगी हुई बारिश। तो बारिश की वजह से कुछ वीडियो कोई गलत हो तो हमें वो मत करना। तो दोस्तों बढ़ते हैं आगे। आपको करना क्या है, आपको जिस किसी के पायरिया हो गया है तो आपको इसके पंद्रह से बीस पत्ते लेने हैं और वो उसे धो के साफ करके और आपको जैसे ये बाली देखिए आपने, ये बाली हैगी, इस ये देखो बाली, इस बाली की पहचान है इसकी, तो पहचान भी कर लो आप। तो दोस्तों दस से पंद्रह पत्ते लेने हैं और साफ करके अच्छी तरीके से और इसको चबाना है सुबह शाम। तो आप सुबह को इसके पत्ते लेके, ये साफ साफ पत्ते जैसे मैं तोड़ रहा हूँ ऐसे पत्ते लेने हैं आपको और पंद्रह से बीस पत्ते इसको हल्के हल्के चबाना है पान के तरह और चबा के इसको पीक थूकते जाएं। तो दोस्तों पंद्रह बीस दिन में देखेंगे आपके ये पायरिया रोग एकदम ख़त्म हो गया, पुराना से पुराना। और दोस्तों ऐसा एक डेढ़ महीना करेंगे तो पूरा ही जड़ से ख़त्म हो जाएगा, चाहे कितना पुराना क्यों ना हो पायरिया।
दोस्तों ये सुबह शाम दोनों टाइम पंद्रह बीस पत्ते लेके और ये ऐसी चबा चबा के पीक थूकते रहना है। तो देखना आपको कितना फ़ायदा होता है, आपको डॉक्टरों का चक्कर काटने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो दोस्तों ये बरसात की पहली फुहार जो आपकी पड़ी है बहुत अच्छी पड़ी है, क्योंकि इनने बहुत जड़ी बूटी उगली है। तो कैसी लगी वीडियो हमें कमेंट बॉक्स में बताना और बने रहिए हमारे वीडियो चैनल के साथ। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, जब तक के लिए धन्यवाद।